तेरा एरिया कौन सा है? नाम क्या है? क्या कभी भी इस बार में आ जाता है? बार वाला तेरे को कुछ बोलता नहीं? एरिया चान कर तू मेरा क्या उखाड लेगा रहे तेरी तोफाद! हेई! और कान इसके साथ? अलो पुलिस टेशन यहां बार में कुछ गुंडिये लफड़ा कर रहे हैं। भाई अपना लड़का इंक्वाइरी के लिए गया था उसको कुत्ते की तरा धो डाला भाई। भाई बार वाली ने पुलिस को फोन कर दी है, अगर हम लोग रुखे तो बहुत प्राब्लम हो जाएगी। पुल्लू के पठ्थे? चल फोन रख! गाउं किधर? कौतनाली! कौतनाली? भाई तो कौतनाली गया है भाई! कौतनाली? अपने गाउं का है वो? हाँ भाई आँ जल्दिया रड़के लोगों को लेगा अभी आ रहा हूं भाई तुझे क्या मैं मिताब बच्चन देख रहा हूं इधर कोगी रखेगी? या यहार रखेगी? चल! मेरे चार्चा पे किसने हाथ उठाया? बालो! तेरे चाचा के उपर हाथ उठाने वाले का हाथ तोड़ दे! मैं तेरी मा बोल रही हूं उसका हाथ तोड़ दाल! तेरी मा बोल खरेए ब तेरी मा देखेगा चा सकता हाथ तोड़ के लignment बालो! कि अपने तू भाई पापा को इसने वाराता चोड़ा मादिसको कि अपने मेरे ही नाम होता रहा है और इस साल का टेंडर भी देख लेना किसी और को नहीं मिलेगा कि अपने अपने पेट किलिए नहीं कि अपने पेट किलिए नहीं सिर्फ पैसो के लिए मटर करते हैं यह कॉंट्रैक्ट किलर्स हैं जो अपने पेट के लिए नहीं सिर्फ पैसे के लिए मटर करते हैं इन सब के पीछे जो राक्षास है वो और कोई नहीं भाई काम हो गया शाबाश यह भैरो जो अन्याय का ठेकी दार्शासक है यह अपने आपको इस मंदिर का धर्म रक्षक कहका है आपका काम हो गया वेरी गुड भैरो देव ने हमेशा मेरे थंदे को बर्वाद किया अब इस टेंडर को लेने वाला यहां कोई भी नहीं है अब से सब कुछ महीं हूँ मैं तुमको 25 लेक्स ज्यादा ही देता हूँ थैंक यू थैंक यू पैसे के लिए उसने अपनी पत्मी को माड ढाला कहीं उसके ससुर की जायदा उसके हाथ से न निकल जाये इस डर से उसने पत्मी की बहन को डरा धमकाकर उससे शादी भी कर ली वो इतना चलाक है कि उसने जितने भी लोगों को मारा है उसके खिलाब कोई सबूत नहीं चोड़ता जितने भी मर्डर करता है और में ये सीधा तालुक नहीं रखता क्योंकि उसका गुसा ही उसका भरोसे मंदस्तर है इसलिए पहले लेयर के जरीए दूसरे लेयर को पॉइंट करता है बड़ी सा बिहार, जहारकन और उत्रपदेश के कांट्रेक्ट किलर्स को इस्तमाल करके मर्डर करता है ताकि बहरव और उनके करीबी सहयोगी के साथ इसले लेयर में काम करने वाले किलर्स कोई डारेक्ट कांट्रेक्ट न रखे बंस जील खत्म होने के बाद वो सभी उसके लिए सिमकार्ट को डिस्ट्रॉय कर देते हैं सिर्फ नाम के लिए भैरव फाइनेंस का अपनी चलाने जैसा दुनिया की आखों में धूल जोकर कारोबार चलाने वाला ये वाइट कॉलर क्रिमिनल अपने सोसाइटी में एक वी आईपी की तरह जी रहा है मुझे तकलिफ थी इसलिए मैंने पैसा उदार लिया था आगके वाई इस यहां बेगा वहाँ भी मिलेगा और हर जगा पे मिलेगा यहाँ भी मिलेगा वहाँ भी मिलेगा हर कहीं मिलेगा वो क्या वाई भै है क्या या फिर भक्त प्रलाद के फिल्म में दस सर वाले रक्षास को बद करने वाला उग्र नर्सिमा है क्या दुश्मनों का दुश्मन राजाओं का राजा, ऐसे है राजा, इम्मत वाला बात्षा, 440 ओल्ड का जटका, बिंदार, वाइटर, बढ़ियां एक्टर, उसे देखने से इश्वर का रूप याद आएगा, बिना मुकुट का राजकुमार, वन एंड ओनली, अंजनी पूत्र एए, सुपः, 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 तेरी इन बातों को सुनने के बाद, मैं तो उसका फैन बन गया, प्रीज गुरू, क्या मैं उसे एक बार मिल सकता हूँ, भाई, हम लोग यहाँ पर उसकी रेटिंग निकालने नहीं आये है, उसकी चरभी निकालने आ सुनो, आटमीज मत जाओ रहे हैं जल्दवाजी में, तो जलत काद मत उढ़ाओ आहा, क्या चमक है, क्या ग्लेमर है, आपके परसनेलिटी के बारे में जो सुना था, वो बहुत ही कम था किसी की तारीफ करने के लिए मजबूर नहीं करना चाहिए, जो हमें पसंद करेगा, वो संवान भी करेगा, और जो पसंद नहीं करेगा, वो हम से दूर हो जाएगा. अरे, यही है, क्या वो राजा? अरे, राजा मत बोल, अपना राजा भाई बोल. जो पैसे तुम्हारे बॉस को देने वाला था और तुम्हेरे तुम्हेरे तुम्हारे जाओ काट डालो इसे जाहरे जाना कव्क पारफ तुम्हेण अचाए्ट Yesta रालो तुम्हेरे जाध भी हैं.... क tournaments कि युई अंग त अंग वकर भास कि आसे अपार अब आपको दूद का अबिशेग करा रहा हूं लेकिन ये सब तुने क्यों किया है ये कुछ बनाया उसे माला क्यों पहनाई और दूद से इसका अविशेग क्यों हो रहा है ऐसे सवाल नहीं पूछते हम अन्नदान भी करेंगे रक्तदान भी करेंगे सिंपल कटाव के लिए ऐसे है तो दिल में मंदिर भी बनाएंगे हा भाई चीक है अब आराम से नीचे उतरा मेरे भाई अब ये स कला के पुजारी कला पसंद करने वालों कलाकारों साब्धान इसी जगह पर कुछी मिनिटों में अभी आपके सामने गाना गाने के लिए आ रहे हैं आप सब का दिल बहलाने के लिए हमारे राजा भाई बजाओ ए बजाओ ए बजाओ रे आई शबाश पाड़ियां सोड़ा राण सर्वाद है जाते हैं यह आंटी कौन है शेगर ब्याज के पैसे मांगने के लिए गया था वो घर पर ताला लगा कर भाग गया यह बुडिया वहां बैटी थी इसलिए मैं इसको उठा के लिए आया कैसा लगा अगर यह बात मार्केट में गई तो मेरी इज़त खराब हो जाएगी अगर तुम इ कि आओंगे मैं जा रहा हूं यहां से अबरिया विश्तरबान के अपने कहां जा रहा हूं मैं पर यह बुडिया प्याज के तौर पे तुम ही रख लो पेवकूफ कहिंगा यह क्यों बखरा रहे तू मेरी डादी है ना सुबे सुबे नाच्तों में गरम इडली के साथ चिक अरे भाई ऐसे वक्त में यह तुम क्या बोल रहे हो राज कुमार के फिल्म देखने के बाद भी तुम्हें अकल ही आई क्या नहीं तुम जितना भी एमोशनली बात कर लो मेरी दादी मेरे साथ रहीगी तुम अटेंशन से मर जाओंगा मेरी दादी को अपनी दादी समझ कर अच्छे से एक्चुलीahah मा चिकें लेक्स तो नहीं है चिकें हैंड्स है वढ़िया तो हाथ लिखा रही है वो सेट का लड़का हमेशा ये मॉल में चार-पांच रड़कियों के साथ गिरा रहता है गुरू हमें तो किसी से भी नहीं मिला गीता ये बंधन धर्ती के लिए और ये जार तेरे लिए मैं मनने जा रहा हूं अरे मैंने गीता को फोन किया है वो आते होगी वो नहीं आएगी मैं मर रहा हूं अरे संजवेट्स गीता पार्ट टू इस हाइट से गिरने के बाद इसका पैर भी नहीं तूटेगा और ये कूट के मरने का ड्रामा कर रहा है अब यह नहीं सब चाहता ना तो चल नीचे उतर वो लड़का नीचे गिरके तो नहीं मरेगा वो मोटी के डर से जरूर उतर जाएगा मुझे पूरा यकीन है क्यों भाई बचने के लिए अच्छा गीता आई लाज्यू ए संजू वो दे गीता आगई क्या मरा लिया मरा लिया मरा लिया मरा लिया ओ घीता अकर तुम नहीं मारने मार जाओंगा मत करो मरो मत मैं तुम्से लव करकी है सच में हाँ प्लीज उतर जाओ मेरी जान की आइए वहां खड़े रहें बता देखो मुझे में एक वीकनिस है मुझे मन्जूर है, क्या विखने से बताओ मुझे कीता देखो तुम सुनो, डेली सेम सेम खाना मुझे पसंद नहीं एक दिन इडली, कभी पूरी, कभी कबार पोंगल, ऐसी वराइटी चाहिए मुझे ये नो प्रोब्लम ये चेंज सिफ खाने में नहीं और फिर लव में भी क्या लव में भी तुम सुनो, तुम मुझे पसंद हो, तुम्हें I love you बोला कल उसे पसंद करूँगी, उसे भी I love you बोलूँगी नेक्स इसे पसंद करूँगी, तो इसे भी I love you बोलूँगी ये पसंद आया, तो इसे भी I love you बोलूँगी तेरे लिए सुसाइट करने जा रहाता, मेरे जूते देखो, मुझे इस जूते दिर खुद को मानना चाहिए, तुछ G4 गीता नहीं है, C4 चीटर है, T4 टेरर है, T4 डॉट और टुझे अकेले में देखता हूँ, कवाग में हट बाग कहीं का, में देख लूगा तुझे में, तुझे में नहीं गलत समझ रहे हो, उसने तुमें नहीं बोला, बलके उस लड़के को उधार दिया, तुमें भी सुना न यहाँ खडे सभी लोगों ने सुना और वों गई तो एक सबस्या है? आजुआ है शुआ है और एक मिनिट तुमसे कुछ कहना है तुम लोग प्यार को समझते क्या हो कपड़ों की तरह बदलने वाली कोई चीज है क्या प्यार? या फिर कोई मुबाइल सिम काड़ है जब दिल किया पुराना वाला फेग दिया हो जाकर नया खरीड लिया तुमने लड़कों को ATM मशीन समझ के रखा है क्या जब दिल किया ATM स्वैब किया और पैसा निकाल लिया फिर से क्या तुम्हें तो सिर्फ मुझ चलाना आता है तुम्हें क्या पता है इस मैटर के बारे में उसके पास देखभाल करने के लिए माता पिता है कॉलेज जाने वाली एक बहन है जिसकी शादी करानी है ये सारी जिमेदारिया है उस पर लव-लव करके खुद की भी लाइफ खराब करेगा और उनकी भी मैंने खुद की कैरेक्टर को गिराखे उसकी लाइफ को बचाया है समझे बिना जाने कुछ भी बोले जा रहे हो तो आपके पहर को नमसकार दी आपके अच्छे रादों को जाने बिना हमने आपको गलत समझा मुझे आपका आशिरवाद दीजिए मुझे भी आपके जैसी लड़की चाहिए जी फार गौरी इमा के फार काली इमा डी फार एई देवी बोलो ना प्री टीक है प्लीज आप जा कि मेंस चेक कर लोगी आप जहीं बॉस से मिल लीजिए अच्छे ये फाइल ले करके जाना है प्लीज एसे इसके एक्सपोर्टर्स के मालिक सुमर्शिकन ने मुझे यहां पर बेजाय है किसे मारना है बोलो है एसपी सूर्य प्रकाश को मैटर क्या है हमारे साब के उपर उसने एक चोटा सा केस किया है उस बात को लेकर एसपी हमारे साब को बहुत परेशान कर रहा है कौन सा केस है हमारे कारखाने में तीन लड़किया काम करती थी वो एक मैने से गायब हैं गायब नहीं तेरे मालि तो तेरे मालिक को जेल जाना पड़ सकता है अब तुम मेरे पास आये हो चिंता मत करो, मैं इसे देख लूँगा तुम लोग भैरा फाइनेंस कमपनी में आये हो अपनी संपत्ती के डॉक्यूमेंट्स को हमारे पास के रिवी रख देना तुम लोग सारे रेकॉर्ड्स अच्छे से बनाके रखना नए सिम कार्ट खरीद लेना और तुमको नए नए नमबरों से कॉल आएंगे उन सब को रिसीव कर लेना किसी भी कारण से उस नमबर से किसी को भी फोन मत करना ओके सर ये अमाउंट मैं किसको दूँ पोन पर बताऊंगा तुम लोग जाओ तुम लोग जाओ सूरी का वाई एस पी सूरे प्रकाश का पूरा डीटेल चाहिए हमें ओके भाई गोपी बोनो भाई एस पी सूरे प्रकाश ठीक है बाई मनो अजिन वेक्सिमकार खरीद हर मुझको फोन की ठीक है भाई झाई एफ प्रकाश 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 यह झाई भाई मंदिर आने के बार ना मन को बहुत सुकून लगता है ऐसा कि ओ? हाँ, मुझे भी इसे ही लग रहा है तेरे ज्रेब में एक पैसा नहीं है स्वाती, हाँ, लिसन, तुम शॉपिंग करने जाओ, पांट विट में आ जाओंगी मैं ओके ना, बाइ ओके बाइ तुमने के लिए चार-चार लड़के चाहिए तुझे, उन्हें वैंकॉक ले जाएगा वहाँ जाने के लिए तुन्हें सेटिंग भी करके, मूँ तोड़ूँ हो तेरा क्या करूँ भाई, मुझे सेंडवीच बहुत पसंद है यहां हम सभी को टोमेटो केचप बहुत पसंद है पीसो रहे बंस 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 करो यार, तुझा यहां से पैसे टाइम पढ़ देना राजा, तुमारी प्रेमिका आरी है आई आई ये ना, प्लीज बढ़िए तैंक्यू क्या करो गुरू, इनका चेहरा देखकर मुझे यही गाना याद आगे वह बात दे भाईया, हर कोई मुझे दे के यही गाना गाता है बाइदवे, वह सेट को लड़के को क्यों पीट रहते या, वह मशीन करहाग है कैसे मशीन? पाजरा मशीन, वोशिंग मशीन, कप्रिट दल, दो, और दो एई, वह क्या है कि अमने सेट को ब्याज पर पैसे दिये थे वह पैसे वापस कब करेगा, उसी बारे में पूच्टाश कर रहे थे आपका ब्याज का बिसनस है बैंक बिसनस आपके बैंक का कितना इंट्रेस्ट है? फायर इंट्रेस्ट, यह उनसे तब तक इंट्रेस्ट लेते हैं जब तक वो मरना जाए हम उन्हे ऐसे शॉक देते हैं कि आज भरते-बरते उनकी जिंदगी खतम हो जाया और असल जो कते हो ही रहे फेरी पी, हम उनने नहीं छोड़ते है अब समझ में आया क्या? हम यह हमारी गेस्ट है ना फिरिज देन के लिए कुछ थंड़ा लेकर आओ जाओ जाना यार अचली क्या है ना वो में मंदर आया थी दर्शन हो गए फोल दिंग यह क्या है? फस्त हम आई है ना अथिदी देवो भावा यह लीजे अबे तु यह क्या लेकर आ गया? तुम ही तो बोले थे फ्रिज में से ठंड़ा लेकिया ना फ्रिज में यही शबसे चिल्ट था क्या हुआ? यह नहीं पसंद नहीं क्या? छी थू राजा आपका अब्राण यह नहीं है लेकिन चकने में मटन, चिकन और अंड़ा सब कोछ है अपने पास छी मुझे नहीं चाहिए तुम लोगी पिलो मुझे कुछ में चाहिए नहीं में पूदिखे माई यह वह तो नहीं पीरे चला अपू नहीं पीलेते है, अपका अंदर लेके जाएगा, चला ऑधी तेरी तो लड़की के सामने तुने मुझे बेवडा साबित कर दिया फ्रीज में जितनी बोड़ने सब अभी निकाल कर पाहर फिक ठीक है छोड़ो गुरू अभी से हम फ्रीज में केवल चाय और कॉफी रखा करेंगे अबे चल सुनो जी अपनी गाव से कुछ लोग आये हैं आपका इंतजार कर रहे हैं नमस्तार बैठिये आने वाले कास्तिक महिने में मंदीर की पुझा करने की सोच रहे हैं पहले सब मुद्टु राजन को आगे खड़ा करके मंदीर में पुझा करवाते थे लेकिन आज कल तो आप लोगों ने मंदीर में आना बिल्कुल ही चोड़ दिया है आने को तो बहुत दिल करता है, लेकिन काम इतना बढ़ गया है कि वक्त ही नहीं मिलता आप जैसे गाउं के बड़े लोग अगर आना ही छोड़ देंगे, उधर बाहर के लोग मंदिर में आकर के अपना हग जता रहे हैं बेन मालिक कहकर हाँ बहन, आज से 22 साल पहले आपके पती ने इस गाउं की एक हजार एकर जैमीन को मंदिर के नाम पे दान किया था लेकिन कागजी कारवाई पूरी होने से पहले रेजिस्ट्री के काम पूरा होने वाला था कि उनका देहां धो लिया हम सारे के सारे गाउं वालों ने मिलकर उस भैरव को इस गाउं और मंदिर से दूर रखने का फैसला किया है उसके बदले में सत्य राज को नया धर्म रख्षक बनाने का हम सबने फैसला किया है मैं क्यों चाचा जी सत्य राज ये हमारे परिवार और हमारे गाउं के इज़त का सवाल है इस पद के लिए तुम ही सही वेक्ती हो ठीक है जैसा आप बोले ये सब सुनने के बाद इस बार हम सब गाउं जाकर पूजा खतम होने तक वही रुकेंजे उस एक हजार एकड़ जमिन को मंदिर के नाम करने की तैयारी कीजिए ठीक है बहन अब हम सब चलते हैं ठीक है चिका उधर देखो बहुत सही था ना गुलाब, मोगरा, गुणह, चमेली, लिली, कमल सा फ्लावर का पुरा मार्केट अपनी ओफिस के तरफ क्यों आ रहे हैं हाई हाई, चीर गड़, आजो, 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 एक ही चेहर है, सिर्फ एक ही बेटी नाई, नाई, छोड़ो, राजा कितर है? राजा क्यों, मंत्री से काम चला लो हम यहाँ पोस्टर देखने नहीं, पिक्चर देखने है हाई, पैंच, जबड़ा ही लाने वाला मैटर क्या है, अरजेंट है, थर्टी थाउजन उदार चाहिए, मिल जाएगा, तुम लड़कियों को नहीं देंगे, तो और किसको देंगे, गिरवी रखने क्या राएगी हम ऐसा कुछ नहीं लेकर आए है अरे चलेगा, ये पिंकिस पिंक ना, इसे रखके जाओ, हम तीन दी तक, इंकू पिंकू डॉंकू खेलते रहेंगे, और बिर बाद में इसे आके लिखे जाना, ओके, चलेगा ना तुमें, चलेगा ना अ, बी, ची, नहीं जी, सी, मैं राजा के आने के बाद बाद करती हूं, जा रहें, पैसा नहीं मिलेगा तुम जा, पिंकी आरे इदर बैठ जा, पिंकी गीता, हॉई गीता, हॉई तुम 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 अपनी सारी फ्रेंड्स के साथ आई हो, बैठो ना यह मेरी फ्रेंड अनीता है, जॉब मिला है, सो हमने सोचा इससे ट्रीट ले ले ले, वो क्या है ना, मन्त एंड है, कैश नहीं है, ट्रेडिट कार्ड की लिमिट में क्रॉस हो गई है, सो आपसे 30,000 की उधारी चाहिए, लो प्रॉब्लम, करीम भाई, वैसे 30,000 की ट्रीट, हमने अक्ष लेडिन होटेल में ट्रीट मनंगी थी, सो यो इस वेरी इस Integr को की लेडिटेज सही लेडिट यह सबस्टें, बढ़े शुझां इंचला है, नहीं अगया इसा प्राष्ट इस अब याए शुकुलिध और इस अचे नहीं होग इसे घृती बात कर आ कि आ था सबस्टें, यह सोच रही हो को इबाने को इबाने को इबाने कर एकर मुझे करने ए ककी एकर देए बमने भीुचrás को इबाने को इदा एक है übersुटिड़ एक व verde साड़ी का पलू कार के डोर में फंसक्या था वो एसपी का एकी सेंटिमेंट है बोले तो उसकी खुद की वाइफ रॉबिन थेटर में मैटनी शो के लिए दो टिकेट बुक किया है उसको उधर ही खत्म कर दो थेटर में क्या है हादा रही है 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 कि कि थे कि उपेश्स ओंद पुरै है कि फिल्म तेखले की एता है कि फैसी हो तुम शोंने पैसे दिये हैं वह वापिस करने हैं अरे कोई अरे कुए अर्जंट नहीं तुम आराम सो मैं फिल्म देखने आया हूं सा दंगल if you don't mind please can I join एक्चुली फिल्म तो बस शुरू ही होने वाली है चलेगा तुम वहाँ जाओ मैं वहाँ पहुंच कर कॉल करती हूँ ओके तो ठीक है मेरे पास चार टिकेट हैं इज़र एक सीट खाली होगी उधर एक सीट खाली होगी तुम दोनों दंगल देखो और लेकिन तुम लोग कहा जाओगे हम तेरे बाजू के थेटर में जाएंगे उसमें कौन सी फिल्म लगी है अंधिरी रात में दिया तेरे हाथ में अबे वो तो अब बॉल एसपी निकल रहा है ठीक है तूभी निकल एसपी घर से निकल गया है सब लड़कों को अलट रहने को बोल ठीक है भाई दो जनको गाड़ी के पीछे भेज ठीक है और दो लोगों को कार पार्की के नजदी कोई लोकल लड़का तो नहीं है ना नहीं भाई कुछ भी हो जाए अपने रड़कों को पता नहीं चलना चाहिए कि मनने वाला एसपी है अगर थोड़ा भी करबड़ हुआ ना तो बहुत बड़े प्रॉब्लम में फस जाएगा हम लोग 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 अगरा है वो कहा हो तुम मैं पारकिंग लोट में हूँ आई कांट कम तुदि सिनिमा क्यों एस सम्टिंग रिली रॉँग तुम जल्दी से बाहर आ जा तुम जल्दी से बाहर आ जा तुम दुको मैं प्याद को बताव कि वार रहा है क्या हम लेट हो दे हम वाता जा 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 तुमच तुम हु económ जोड ए जोड दोड बमेडि जोर दिए जोड़ जोडरा जोर द में जोर दिए जोड पिंग कि अज़ाए प्यूल्डर प्यूलव कि प्यूल प्यूल सबता है प्यूद इए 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 मेडम आप ठीक है सब आउटसाइडर्स से देख लिया ना तुमारे पती की डूटी कितनी खतरनाक है कल तक इसके बारे में तुम्हें कुछ पता नहीं था लेकिन आज तुमने अपनी आँखों से देख लिया सुनिये जी जिसने हमारी जान बचाई है उस महान को मैं एक बार देखना चाहते हूं अच्छा किधार है वो लड़का आपको हॉस्पिटल में भी उसी ने एड्मिट किया सर मुझे नहीं पता वो कहा है सुनो भाई उसमें अपनी जान दाओं पर लगा के हम दोनों को बचाया उसका पता नहीं लगा सके आप लोग पूरे हॉस्पिटल में सिसी टीवी कैमरा है फोटेज चेक करवा लेता हूं सर सुनो अल्रेड़ी वो लोग प्रोफेशनल किलर से ऐसा तुमने बताया आज वो लोग मुझे मारने आये थे कल को उस लड़के को भी तकलिफ दे सकते हैं जिस्ट लीव ही मलोन ओके सर ओके बगवान देख लिया ना ये है हमारी जिम्देश फोड़ा रहे उसे पुलिस चोड़ा तुम लोगोंने पबलिक प्लेस में पुलिस के उपर अटैक करते वग सब देख रहे थे वो इस सीन के अंदर कैसे आया कौन है वो वो एसकी और इसका क्या संबंद है पता नहीं भाई पॉमान पबलिक है या फिर इसको बोच करने वाला अंदर कवर एजेंट है या फिर मेरा आपोसिट गैंग है इंपॉरी करो ठीक है भाई निकल जाओ पिक्चर में सब बैट्जीन को कट कर दिया सोस है उसे में तो मजा था क्या करी माला क्या कर रहा है चिका इस अब सबस्जियों का नाम इंग्लिश में क्या बोलते है रहे वही सोच रहा हूं यह नहीं जानता तो जो जानते हैं उनसे पूछ कर जान लो ऐसा क्या कदु को क्या बोलते हैं पंकिन आलू को जुम्किन पोटाइटो सेजन ड्रमस्टेक बेंडे लेडिस फिंगर गाने वाले को गाने वाले को गाना आता तुमको मैं आए यू करेक Depart go तुम कुछ भी बोलो कोई फरत नहीं पड़ता है मैं अनुवर को भूलने ही पा रही हूं सुन चित्रा जल्द बाजी बिल्खुल मत करना हूं ए राजा आए है हाई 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 राजा है सॉरी उस दिन मैं तुम्हारे पैसे वापस नहीं कर पाई सो इसके लिए अरे कोई बात नहीं आओ बैठो कॉफी पीते है राजा आओ तुम यहाँ बैठो अरे बैठना यार अरे आओ गुरू मैं बोल रहा हूं न क्या बात है चीका इस चेर में कोई वासुदोश है क्या वो जगह मेरे दोस्त राजा के लिए एकदम परफेक्ट है हां तो क्या ल किल्मी डालोग माने पर पटने वाली सेंसलेस गौल नहीं हूं है लाइफ में क्लारिटी और पक्का प्रैक्टिकल सोचने वाली हूं है इधर कोई लड़का सड़नली तुम्हारे पास आके अगर आइलव यू बोले तो तुम क्या बोलोगी चपल से मारोगी अगर कोई लो एनिवेज अगर प्यार किया तो उसमें एथिक्स देखो, मॉरालिटी देखो, ज्यादा से ज्यादा स्टैटिस मैच होर रहा है के लिए देखो, सही हो ना राजा? चीगा, राजा, चल एलो मैडम, इंग्लिश में बात करने से कोई हाई-फाई नहीं बन जाता, इस्टेटस कुछ मीठी-मीठी बाते करने से नहीं, दिल के अंदर होना चाहिए, किस से पूछा तुमने इस्टेटस, क्या तुम जानती हो उसका इस्टेटस क्या है, बोलो, क्या जानती हो तुम पैसा कमा के रखना है, इन सब को, इन सब को सही वक्त पर यूज करके छोड़ देना चाहिए, मारो गुरू, मारो, जब तुमारे स्टेटस के बारे में बोला, उसी वक्त उसकी जुबान खीच लेने चाहिए थे, लेकिन मैं चुप था, मुझे उस बारे में कोई बात नही कुछ लड़कियों को, ओरिजिनल क्या है, सेकेंड हेंड क्या है, समझ में नहीं आता, उन्हें सिर्फ इधर उधर घुमाने के लिए, शॉपिंग कराने के लिए, फ्रेंट के नाम पे बगरा चाहिए, शादी होने के बाद फॉरन जाके सेटल होने के लिए, बैंक बैलेंस रखने वाला पती चाहिए, उसने अपने राजा के स्टेटर्स के बारे में बात की है, उसका स्टेटर्स जानेगी तो शौक हो जाएगी वो, क्या बोल रहा है जिका, अपना राजा कौन है, उसका बैग्राउंड पता है क्या उसको, राज ग्रूप ऑफ इंडिस्रीज का राजा की शादी फिक्स होई थी, शादी के चार दिन पहले, राजा की घर में लड़के की तरफ से पार्टी का इंतिजाम हुआ था, क्या भाई, दारू बारू कुछ नहीं है क्या, अरे चुपकर यार, मा यहां पर है, कुछ नहीं है, हलो, कहां पर हो तुम, सुनो मुझे तुम से कुछ बात करनी है, अरे पर तुम हो कहां पर, घर के अंदर ही हो राजा, जल्दी आओ ना, ठीके मैं अभी आता हूँ, लवन्या, राजा, कहां हो तुम, राजा, मैं यहां हूँ, तुमने मुझे यहां पर क्यों बुलाया, क्या बात है, बोलो, राजा, मैं आपको बहुत चाहती हूँ, लवन्या, क्या कर रही हो तुम, राजा, मैं आपको बहुत चाहती हूँ, लवन्या, क्या बोल रही हो त पापा यह क्या कर रहे हो तुम लोग एक मिनिट मिनिट बास उनी आप एक मिन बोर रहा है तुम पर रहे हैं पर चाहिए पहले मामली का पता तो करो क्या पता करना है अगे पिछे सोचे बिना आप बात नहीं करता ऐसे गटिया लोग इस घर में मुझे पता होता तो मैं इससे गडम नहीं रखने देता मामा मुँ में जो भी आया है बकिये मातर। कौन रे? कौन पक्वास कर रहा है? इसके बाप के मरने के बाद इस कमीने को जमीन का एक हिस्सा देकर घर से भगा देना चाहिए था अरे सुनिए आज तक इस घर की मालकिन भाबी ही हैं ये बात ध्यान में रहे वही घर की मालकिन है इसलिए एकने दिन चुप रहा हमें यहां बुला कर हमारी इज़त के साथ खिलवाड किया कहां गया तुमारा सौभिमान? कहां गई तुमारी इज़त? अरे मामा आओ, आओ जी आओ तुमारे लड़के ने कैसी घिनावनी हरकत किये तुम ही पूछो इससे क्या किया तुने क्या किया तुने बाभी तुमारे मारने से इसने जो गल्ती की है क्या वो ठीक हो जाएगी यह क्या आओ लोगों के सामने मेरे इज़त निकाल दी क्यों किया इससे क्यों आप क्यों आसु बहार रही हो यह मेरी होने वाली बहू है ऐसा नीच इंसान मेरी बहू के साथ गलस सो लुक करेगा तो क्या मैं अपनाओंगा नहीं एक मिनिट इस घर में कोई नीच नहीं है सबके सामने तुने मेरा सर जुका दिया ना जा बाहर जा बाहर अगर तु कभी लोटका मेरे सामने आया तो मेरा मरा हुआ ही चेहरा देखेगा निकल जाओ यहां से अगर तब राजा सच बोल देता तो लवन्या का जीवन नस्ट हो जाता सारी सच्चाई अपने दिल में दबाकर वो अपने घर और अपनों को छोड़कर दूर आ गया उसके घर में काम करने वाला मैं विना मेरा स्टेटस देखे ही उसने मुझसे दोस्ती की मुझे अपने साथ रख्खा ऐसा है अपना राजा इसलिए वो जब घर छोड़कर आया मैं भी आ गया और वो लव करने के लिए उसका स्टेटस बूच रही है अपने राजा का स्टेटस क्या है पूरे स्टेट को पता है करीम अला चल उसके घर चलके उसके पूरे खांदान को सबक सिखाते हैं तू गाड़ी रेडी कर मैं जाके तलवार लेके आता हूं मनो ठीक भाई कोछ पता चला थियेटर आया हूं भाई करीम थियेटर में जाकड़ा हूँ था वह नड़का कौन है भाई कौन है वह पता ने पर वह वाइड जीप में आया था वाइड जीप में आया इससा पता चला आजू बाजू मैं पूछ के देख आ भाई पूछता हूं बैड रहे स्वाति जल्दी चलो राजा उठो घीता इतनी रात में तुम्हार आओ चैट्रा अनवर के साथ भर से भाग गई है घीता राजा के पास जाके हेल्फ मांगते हैं तुम लोग जाके जल्दी से राजा को भुला के लाओ जाओ उसके ममी पापा को अभी तक नहीं पता राजा प्लीज हेल्प करो प्लीज प्लीज चलो ए योट जीब की चावी दे सुनो वाटसप पे फोटो भीज़ूगा सारे आदमें को भीज़ दो जल्दी कोई भी इंफोर्मेशन मिले तुरंद मुझे फोन करना अलो जड़को को बोलो कि रेले सेशन पे चेक करें वाटसप मेरे फोटो भीजा है सब चुकाप की देखो बस टेंड में चेक करने को बोलो प्राइवेट बस को मा चाने देना सब को चेक करो कोई भी जगे पछनी रीच आईए हर जगे ढूड़ो यहां पर भी नहीं भाई यहां पर भी नहीं भाई याशनपूर में नहीं गुरू श्या गुरू एरिया में सब लड़के थों रहे है आया रागा अब मेरी एक फ्रेंड मिसिंग है सर एक फोटो मुझे भेज देना ठीक है सर फिस्टाओं अलो काट्रॉल रहूं और कोई अब अब नहीं है है अलो राजा वाट्सेब पर जो लड़की का तुना फोटो भेजा है वो इधर ही है कहां पर चैंगरी रेलवी स्टेशन पर चैत्रा चैंगरी रेलवी स्टेशन पर चोड़ दो उसे एई छोड़ दो उसे राजा तु इसमें इंटर्फेयर मत कर यह मेरा पर्सनल मामला है क्या पर्सनल मामला है रे प्यार में मुश्किल आगी तो उसका सामना करना चाहिए जर पोक की तरह भागना नहीं चाहिए इतना भी मनाने के बाद मेरे खरवाले नहीं मारेत मैं क्या क करूं तो क्या करेंगे वो बेटा बूलकर तरी शादी करवा देंगे उन्होंने पाल पूसकर तुझे बड़ा किया है उनकी भी कोई मजबूरी होगी इसमें इतना ओवर्यक्ट क्यों कर रहा है प्लीज राजा छोड़ दो यह मेरे जिन्दी के का सवाल है सिर्फ अपने ब कारोसा तूट गया तो वो भी तुमको दर्वाजी के अंदर बंद करके जाएंगे पर तुम उनके प्यार को समझ नहीं रहे हो राजा मैं इसे अपनी जान से ज्यादा चाहता हूँ पूरी हिस्ट्री देख ले बिना घर वालों की मर्जी के कभी भी प्यार काम्याब नहीं होता तुम दुनों आज भाग जाओगे लेकिन उसके बाद तुम्हारे माबाप पर क्या खुझ देगी कभी इसके बारे में तुमने सोचा भी है जब तक माबाप साथ में हैं उनकी समझ में नहीं आती है उनके ना रहने पर समझ में आती है इतनी बड़ी भूल मत करूं अपने प्यार के लिए तुम एक साल इंतिजार कर सकते हो ना उसी तरह अपने पैरेंट्स के लिए तुम एक साल इंतिजार नहीं कर सकते देखो, प्यार करना गलत नहीं है, प्यार की मैं हिस्ज़त करता हूँ अन्वर, मेरी बासमज में आ रही है चैत्रा, तुम्हारे माबाप को मनाने की जिम्मेदारी मेरी है सुरी राजा, इसके लिए तो मैं जीवन भर इंतजार कर सकता हूँ बाई दीदी, बाई, राजा, तुम्हें अपने माबाप बहुत पसंद है क्या क्या वो तुम्हारे साथ नहीं है थैंक्यू राजा गीता, चैत्रा मिली क्या? मिल कहीं माँ, तो फिर इतना चेहरा उत्रा हुआ क्यों है? बहुत बड़ी गल्ती कर दी तुन्हें, क्या किया इसने? अंटी, वो राजा है न, इसे बहुत पसंद करता था, लेकिन ये है कि उसे जाने बिना इसने उस बिचारे का दिल दुखा दिया, मगर इतना सब कुछ होने के बाद भी उसने कुछ नहीं कहा हमारे बुलाने पर आधी रात में आकर उसने हमारी मदद की देख गीता, स्टेटरस दिखाने वाले तुझे बहुत मिलेंगे लेकिन माबाप की इज़त करने वाला करोडों में एक ही होगा ऐसे आदमी को मिस करोगी, तो इस दुन्या में तुम्हारे जिसा बेवोकुफ कोई नहीं देख गीता, तुम अभी उसको बोलती हो, नहीं तो मैं वेटिंग में खड़ी हूँ वैसे भी मेरा कोई लवर नहीं तो मैं उसमें ट्राय मारती हूँ I love him, mom I am so happy वैसे अधिक का अधिक का अधिक करें अधिक का मर्या था दिखा नहीं तुम्हार मैसूर में अफ्रीका से लाया गया बाग का नेल पॉलिश करने गया था करने वाले कोई भगा लिया तो पकड़ने बुलाएंगे तो फिर मुठा के पीछे भागेगा क्या आज वो आकर राजा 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 मेरे घर पर नौकरानी नहीं आई है आकर कपड़ा दो ऐसा बोलेगी तो वह भी दो लेना रंगोली बनाने बोलेगी सबजी काड़ने बोलेगी घर साफ करने बोलेगी फाइनल में घर का काम करने के बाद तुम्हें ही घर का चोकिदार करेंगा ना राजा चिक हो्सकर गर गया पानी लेका निलेक जली लेकिया पानी डाल चिका क्या होँ तुझे मैंने बोल अधर यह अगलो होश मैं आ जाएगा दोश आया राजा कब आया शैतरा कैसी है तो में अंफेले क्यों गए मुझे भी बिलाते लिए भी आता था किटा तो अच्छी है ना मैं जिम जाकर आता हूं थोड़ा वर कॉड़ करके आता हूं तेरे में शरब नाम की कोई चीज नहीं है किसमें कहा मुझे नहीं आती है मैंने बोला क्या हो गुरू में तुमारी आवास नहीं पहुचानता क्या है अगर किसी में मत हो तो मेरे सामने हुरु कंपनीयजर विजय गुमने वाल आदमी वह थू ही है क्या है क्या हुआ तू मुख अच्छा तू अब यह थी नहीं है क्या वह है बढ़ाई वह है वही बंधन वही शय्ट महीं पेंट अंदर के अंडरिमेर भी है देखेगा देखें किसा सामने ghost card कर चुकर्कना बेचने वाला थाइफन कर लिए त्टू फ९ह रर में अइसा ही फॉट इसटोस कटने वाले को गारी के सथ हैं मैं टीक हूं तुम कैसे हो बेटा मैं भी अच्छा हूं चारचा ने तुमको रिजिस्ट्री इफ़ बुलाया है ठीक है मैं आ जाओ finance हेलो हेलो राजा है राणी हे करिमला मैं हूँ गीता है राजा के दिर है वो क्या है कि फोनी दोरी छोड़कर रेजिस्टेशन ऑफिस गए है वो ठीक है मैं उधर चले जाती हूँ नमस्कार कैसे हो दस मिनिट मैं बुलाता हूँ तुमको आ ठीक है भाई मेरी और लावण्या की साइन जरूरी है क्या हाँ और कितना वक्त लगेगा दिदी आप कार में ही बैठो तैयार होते ही मैं खुद बुलाता हूँ लावण्या पिटा जी अकेले खड़े वहां उनको भी बुला लो ना नहीं अभी रहने दो बेटी एटलीस मुझे उनके साथ जाके बात करने की इसाज़त दो नहीं बेटा बेकार में रामाइन की काहानी को दवराओ मत भाई को ऐसा देखने पर मुझे बहुत तकलिफ हो रही है यह दर क्यों आई है सुनिया मलिक आप लोग आये आते हैं बेटा विराज तुम भी आओ हलो यहां किसलिए आई हो राजा को मिलने के लिए नहीं मिल सकती क्यों नहीं उसकी माँ इदर आई है अधर BMW कार से बहार आ रही है न वही है अंजना देवी जी अपने राज की माँ राज ग्रूप आफ कंपनीज है न उसकी ओनर आज किसके लिए आई है पता है 15 करोड की प्रॉपर्टी को मंदिर के नाम दान में देने के लिए रजिस्टेशन करने के लिए घर के सारे लोग आए हैं और हमारा राजा भी आया हुआ है कि उस दिन कुछ स्टेटस से स्टेटस बख रही थी ना ये है हमारे राजा का स्टेटस समझी गया चल्ड कि मिस्टर विराज कि प्रोड की प्रोपर्टी मेरे हाथ से निकल जाए ऐसा मौल ख़ड़ा ख़र दिया उस पंडित में आए वो बुद्धा कि मंदिर के अंतर चपल पहन कर क्यों आ रहे हूं कि राओ थोड़कर जाने वाले बंजारे लोग को बुला के सबको अपने सरबर चड़ा रहा है तू यहां किसी को भी लेकर आजाओ इन यहां कर आजाओ मैं ही हूँ इसकी अन्याई को रोपने वारा क्या पोई नहीं है यहां पर दसाजार है रख ले हाई राजा यह बैलेंसर तू रख ले ठीके बादों मिलते हैं ऐसे हो मैं अच्छा हूँ राजा मेरे जिंदी के बरबाद होने से बचा कर प्यार क्या होता है इसका मतलब तुमने बताया मुझे तुमसे एक बात करनी थी हाँ बोलो गीता है ना तुमसे बहुत प्यार करती है राजा ऐसा क्या यही सब बताने के लिए वो आज रजिस्टर आफिस गई थी तुम कोन हो तुमारा स्टेडर्स क्या है यह उसे मालूम पड़ा उसे गिल्टी फिलुआ और इसी प्रपोस करने के लिए तीन साल लग गए इसलिए मैंने हिम्मत जुटा कर खुद प्रपोस कर दिया हमारा लव मैरिज हुआ है बाई हलो लेट मत करना है हलो जीता दीदी जीता दीदी कौन दीदी एक सलाह देता हूं सुनो बोलो मेरे आटो को पिछे क्या लिखा है जरा देख लो वाट मुश्किल से कमाया हुआ पैसा और चाहने वाले लड़के को कभी भी हाज से निकलने मती में आसमान के तारे खुद दमीन पर उतर कर आये हैं ऐसी लग रहा है ये ले लो बेटी जा है माजी ये तो खुद फोल कर देख लो किस ने दिया माजी आपको ये एक खुब सुरत लड़का राज कुमार ने दिया बेटी वहां उससे देखो मेरे पास बहुत जमीन जायदाद है पर उससे भी कीमती मेरे लिए सिर्फ एक औरत है मेरी माँ और उस माँ की कसम खाके कहता है मैं जब तक जिन्दा रहूंगा मेरा दिल सिर्थ तुम से त्यार करेगा जब तक भी करता है पेरा ठालू रोक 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 गाड़ी रोक पिछे ले उस दिन जब थेटर में इंक्वाइरी किया था उसने बोला था कि वाइट जीप में आये था ना आवाई ये वनो वो अंदर बुलू कलर का चेक शट पहना है ना वही है ये कब है अरे क्या वाइट ये क्या दर से हट तेरा एरिया कौन सा है नाम क्या है क्या कभी भी इस बार में आ जाता है बार वाला तेरे को कुछ बोलता नहीं एरिया चांद कर तू मेरा क्या उखाड लेगा रहे तेरी तो हाँ है और कौन इसके साथ अलो पुलिस टेशन यहां बार में कुछ गुंडिये लफड़ा कर रहे हैं भाई अपना लड़का इंक्वाईरी के लिए गया था उसको कुत्ते की तरा धो डाला भाई वोटना मा तुसे भाई बार वाली ने पुलिस को फोन कर दिया है अगर हम मा राजी नहीं होगी इस घर का वारिस है वो कुल्देवता की पूजा में वो नहीं रहेगा तो कैसे चलेगा ठीक है कोई अच्छा समय देखके मैं उनसे बात करने की कोशिश करता हूँ कि नमस्ते माकेम का शोभा बच्ची के लिए थोड़ा दूद लेकर आओ ही क्या ही के आओ लावन्या कैसी हो बुआ है कि मैं अपने बच्चे के कसम खाकर कहती हूं राजा ने मेरे साथ गलत कुछ नहीं किया कि मेरी वज़े से राजा को घर चोड़के जाना पड़ा कि उस दिन की गलती के वज़े से राजा अब तक वो सजा भुगत रहा है यह सब मेरी वज़े से हुआ मुझे माप कर दो हुआ कल रात को जिन लोगों ने लपड़ा किया थो कौन है मुझे पक्का पता है कि यहां का रेगुलर कस्मर है वो कौन है कहां रहता है करेक्ट इंफॉर्मेशन दे बाजार के लड़के लोग से बाजार के लड़के लोग? बाजार का ही चोकड़ा है चोड़ना मत चोड़ना मत जानता मार दो खीक है भाई चलो रे नमस्कार नमस्ते यह किस लिए भाई सब आपके सागत के लिए सुनिए सत्यराज भाई अब आप ही को इस मंदिर का धर्मरक्षक बनकर रहना है ऐसा हम सब ने मिलकर निरने लिया सबी को मेरा नमस्कार इस रेजिस्टर में साइन कर देंगे तो हमारे मंदिर के सारे रीती लिवाज पूरे हो जाएंगे आप सबी को मेरा नमस्कार अधिकार हात में आया तो तुम क्यों चाहे बगे जाओगे क्या वे हमें बेवकुर समझ रखा है बेवकुर समझ रखा है बेवकुर कोईगा अरे छोड़ो इसे उसकी इज़त नहीं उतारने का चलो उस दिन मंदिर में सब के सामने उसने मुझे चपल से मारा और आज अपने गुंडे के जरीए सत्यराज के मुझे तमाचा मार कर उसकी बेज़ दिकी इस गाहों में उसके अन्याई को रोकने वाला कोई भी मर्द नहीं है क्या काटे को काटे से ही निकालना चाहिए इतने समय से अपनी गुंडा गर्दी से हम सबको डरा रहा है ऐसे किसी इंसान को बुला नागो जो उसको मुधोर जवाब दे तब जाकर उसको अकल आएगी हम भी अगर उन गुंडों से लड़ेंगे तो उनमें और हम में क्या फर्ग रहेगा हमें पुलिस कंप्लेंट करनी चाहिए ऐसे गुंडे लोगों के लिए पुलिस टिशन में जाकर कंप्लेंट लिखाने का कोई फाइदा नहीं जड़ से उखाड़ना चाहिए राजवी का पालन करने वाला राजा वनवास गया है यह जानने के बाद गली का पुत्ता भी पूछी लाकर सीना तानकर घूम रहा है और यह लोग भी राजवंशी होने का रोब जता रहे आज अगर हमारा राजा रहता तो किसी को हमारे खर के चोकण मैने की हिम्मत नहीं होती अगर भाई यहां रहता तो चट्टी के जैसे ही सब को पीज डालता इनकी गुंडा गर्दी निकल जाती इन लोगों की हिमत नहीं होती, अगर मेरा भाई यहां पे होता, मा, भाई कहा है, उसे बुलाओ यहां एक बर मोदे तो समझ में नहीं आता है, बदमाश कितनी बदमाश है करते हैं, मारोंगी तुझे, करेगा चोरी, करेगा तुझ, बोल, हाँ, अरे मा, घल्ती उसकी है कि नहीं पहले पता तो करो, हलो, हलो, मा, मा, जल्दी राजमहल आ, जल्दी राजमहल आ, आता हूं, मा, हलो, मा, जल्दी राजमहल आ, जल्दी रड़के लोगों को ले गया, अभी आ रहा हूं, तुझे, क्या मैं अमिताब बच्चन देख रहे हूँ, इपर कोगी रखेगी, यह यहार रखेगी, चल्ब! मेरे चार्चा पे किसने हाथ उठाया? बॉलो! तेरे चार्चा के उपर हाथ उठाने वाले का हाथ तोड़ दे! मैं तेरी मा बोल रही हूँ, उसका हाथ तोड़ दाल! एक पने हाथ तोड़े पना होगी, उसके पर यददी नंत राजा कि तोड़े झाला है मैं तोड़े चेला है कर दो कर दो भाई पापा को इसने ही वाराता चोड़ा मादिसको कर दो कर दो अजग सत्व पर आहीं हम आहा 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 कि दो आए वाया er एंड यह? अआए हम आए हम रह हम् आए हम आए हम् हम हम एक शर्ट फाड़ने की वज़े से तेरा ये हाल है इसके आगे कोई हरकत की तो तेरी सारी इजद मिट्टी में मिला दूंगी इजद खोना गवरव नहीं है बलकि बेज़ती है इजद को संभाल कर रखना ही अपना गवरव है याद रख कई लाखों लोग हमारे आगे हाठ जोड़कर सन्मान करते है हम लोगों की कितनी ताकत है क्या इतिहास है ये समझ लोग ये याद रखना हमारे सामने खड़े होने के लिए तुमारी अवकात नहीं हमारा सामना करने के लिए भी तुमारी हैसियत होनी चाहिए सुन अगर शेयर चुप है तो उसके पास आने की जड़ा भी कोशिश मत करना डर डर रहना चाहिए ये जो तेरे सामने है वो मेरा बेटा है राज विराज उस दिन थेटर में SP को बचाने वाला यही थपाई आज इसने आपकी जो इज़त का फालूदा किया है भाई वो कोई मामूली आदमी नहीं है क्या देख रहे हैं पी ले राजा आज जो तुने किया उसे इस घर की इज़त मान मर्यादा गौरफ सब बच गया अब हमें छोड़के कहीं नहीं जाना यहीं रहना तुने आज जा रहा हूं जा जाओ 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 यह ना जाओ जाओ जो ना फिलीज इंदर ही रहो ना भाई जाओ जो आज़ता हूं अच्छा आए उन दुकों का मैं ही जानती हूं अगर तुम यहां से चले जाओगे तो मैं सहें नहीं करपाओंगी तुम ने जो गालती नहीं कि उसकी मैने तुम्हें सजा दी मुझे माफ कर दो मुझे माफ कर दो बेटा राजा तुम इसके अपिछी राग हो तुम में रहोगे तो अंदेरा हो जाएगा हमारे साथ ही रहो राजा मैं नहीं जाओगा कहीं नहीं जाओगा तुम्हारे साथ रहूगा रुख जाएगे बेहन हम सब के बुलाने पर आप लोग यहां पर आए और आपके मुश्किलों के वक्त हम लोग आपके लिए कुछ नहीं कर पाए तो इसमें भगवान की क्या गलती है बेहन मैं रेजिस्ट्री पेपर में सत्यराज जी के साइन लेने आए नहीं चाचा जी क्यों सत्यराज मेरा भाय मुत्यूराज इस पूरे वन्ज का गौरव था और पूरा इलाका उनको मानता था और आज वो छवी राजा में दिखती है इस वन्ज का सच्च वारिस है वो धर्म की रक्षा के लिए राजा ही सही है उस भैरव की हड्डियों को तोड़ कर हमारे मान सम्मान को इसने और भी मुचा कर दिया है प्यार का प्रतीक भुराई को खतम करने की वीर्ता आप दोनों हमारे मंदिर के धर्मरक्षक बन जाये तो हमारे लिए इससे बड़ी खुशी की बात और क्या हो से रुकिये शेर जब सिंग हासन पर बैठ जाता है तो कोई भी कुटा बिल्ल्यू से आख नहीं दिखा सकता हमारा राजा हमारे साथ रहेगा तो वो खुद ही एक सेना के बराबर है आपकी खौईशों का पूरा करने मेरा बेटा धर्मरक्षक बनेगा रुको फिर देर किस बात की रेजिस्ट्री पेपर में साइन कर दीजिए पुजारी जी इतने दिनों से चल रही संस्कूरुति को हमारे लिए बिल्कुल मत बदलना भगवान के मामले में फैसला बदलने वाले हम कुछ भी नहीं आप एक अच्छा सा मुहर्त देखिए भगवान के सानिद्ध्य में सभी कारियों को होने दो ठीक है वे हैं आने वाले राम नाव में में करेंगे चलीगा ठीक है पुजारी जी अच्छे सब अच्छे सगाना सुन रहा है हम उपर बैठे हैं अम नहीं सुने क्या आवाज नहीं आरी साउंड बढ़ावे हैं अब लुग बस में बैठे हैं तो हाथी पर बैठे ऐसा नहीं लग रहा हां लेकिन एक छोटा सा और चेंज क्याहें सिंगासन हाथी के ऊपर राता है इदर सिंगासन क्यों पर हाति है चल सॉचाइड लूपर ह़िग दी तुम अपना टिकेट निगा लो ओ पार्टनर्शिप में फैटिंग कर रहे हो इंज्वाइब तुम दोनों का काट करना पूरे गाउं को खिला सकता हूं बेवकूफ हाफ टिकेट बोलता है तुझे मच्चर की तरह मसल दूंगा अगर करीमाला बोले का तो तुरी घटिया कड तुम अब तुम आप तुम एसे पुछेगा मैं कॉन हूं हां आज आजा हूं मैं अभी कमने मुठा के नीचे फिंग दूगा इकाउब आ इस पंजारा काट से बचकर निकला हूँ वह शेर हूं मैं अ है जिका बली अपने काउं में शेर को बिली बुलाते हैं आजा तुम अब या लटका हो मुझे आ के बचा हो अब मोटे कितरे टाइम लगा दिया मुझे बचा टाइम वेश से साही नहीं चल रहा है जो तुछ ने जो बोलो विल्कुल साही निकल रहा है तूट तेरी तो बचानी के लिए बोला तो गड़ाओ के कमेंट मार रहा है अगर नीचे उ कमेले तेरी तो बस आगया खूत कूत कमोन चींगा नीकशे लोंगी थो चिरि पट्गा हो नहीं तो तुझे देख लेता तैसे पड़ नहीं रही सकता मेरे बच्चे और बहुत लोग जायदात को हड़ापने के लिए मुझे माने की कोशिश कर रहे है इसलिए मैं मरनने का नाटक कर रहा हूँ बेटा तुझे तु मैं ही माद़ा लूँगा वो सब बचारे इतनी तकलिफ में फूट फूट करो रहे है और तू मरने का नाटक कर रहे है अरे बेटा उनके आशू में T.A.R.P. जाधा है तेरी तो पत्तर चल गया ना यह समें इसलिए नाटक कर रहे हैं देख बेटा मेरा सब कुछ देरे नाम कर देता हूं कुछ भी करके मुझे बो चाले बेटा एक मिट रूप जा रहा है है हम दोनों ऐसे मिलके रहेंगे तो दिल तकी बड़ी अच्छी से गुजड़ेगी पुट राजु हमारे आने के पहले घर साफ कर देगा बोल के हमारे आने के बाद इतना लेट आ रहा है किदर क्या था क्या बोल रहा है आप नहीं समझोगे दोडो अब रखने वालों की यही समस्या होती है नमबरी भूल जाते है और इल्जाम दूसरे पर लगाते हैं अब कैसे सब्सक्राइब कर देखो क्या बोल रहा था तुम उसकी बात पर जादे धानबत दो तो मंदर जाओ तेरी तो इतनी स्पीड में चला रहा है और उपर से अचानक से ब्रेक भी लगा रहा है कहीं में मर जाता तेरी जासका क्या देख रहा हूं तेरा है फोड़ दूंगा वह कैसे वह मैं बता तो अपे तेरे भाई की होने वाली बीवी है वह भाई कौन है है यह हूं है वह कौसे बाइट से अर्से बुक मेरे नाम पर है गाड़ी का फ़र्स ड़ाइब मैं नहीं लिया था है ऍथा बेटिंग करने के लिए कौन पहले फेल्ड में उत जादा है यह हिं इंपोर्टेंट नहीं है इसकोर कौन करता है यह इंपोर्टेंट है मैं आपदी मेर्क महीं हुरे तुझे बैट पकड़ने की तमीज है कि अबर बात कर रहा है तुम्हें वीडियो बाद में निखाता हूं ठीक है क्यों सर मा के घर जाने के बाद गर्फ्रेंड को भूल गए क्या अरे ऐसा कुछ नहीं है मैं खुद तुम्हें फोन करने वाला था इतने दिन हो गए तुमको देखे हुए मेरा दिल और दिमाग दोनों डिस्टॉब हो गया है I miss you so much जानो तुम फिक्र मत करो जितना जल्दी ह वहीर को मैं खुद आ रहा हूँ यह राजा रशा श्टॉप स्टॉप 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 अने से पहले फोन करना चाहिए ना राजा मैंने कहा था कि मैं तुम्हारे पास आँगा फिर भी तूम यहापर चली आई यहां से जाओ बाइक पाइक पे जायेंगे तो कोई नहीं बाइक पर कोई भी हमें देख लेगा अरे बॉर्फिर्ण्स गर्फिर्ण्स को कार से जादा बाइक में ले जाना पसंद करते हैं पता है तुमको ऐसा क्या लेकिन क्यों तुम्हारी बाइलर जी बहुत वीक है यहां कई गड़ा आएगा तुम अपने आप ही समझ जाओगे ग अब पता चल गया कीता मैंने तुमसे कहा था ना कि तुम यहां पर ऐसे मत आना मैं खुद तुमसे मिलने के लिए वहाँ पर आऊंगा हैं दो देन हो चुके है कॉल नहीं मेसेज नहीं मैं कोई फेसबुक आप हूँ क्या जब चाहे लॉग इन करो जब चाहे लॉग आउट कर लो मेरे साथ य राजा बस इस टेंट पर है मैं आता हूँ अभी उदर चल महीं रहना आ रहा हूँ मैं ऐसे करते रहोगे ना तो तुम्हारे धर पी आके सेटलो हो जाओंगी सच में अरे लुक इट मी कुछ बोलो के नहीं क्या तुम्हारे साथ बात कर रही हूं मैं बोलो गीता बस टेंट वहाँ है तुम जली जाओ और समल कर जाना हलो हाँ बोलो गीता स्वाती मैं राजा के काउंसे बस में आ रही हूं क्या कहा राजा ने तुम्हें बीच रस्ते में छोड़ दिया ऐसी बात नहीं है यार तुम समझोगी नहीं तुम मुझे आखर पिकरो बस इधर हैं रहो इधर ही था वो इधर यहीं कई होगा गारी यहीं खड़ी है भाई चाहें इसने मंगाई रही है यह जाहें आप अपने परिवार में से किसी का नंबर देंगे क्यों क्यों कि पाँच मिनिट में सब का तोलफूड हो जाएगा और एंबुलेंस आके सबको लेकर जाएगी इसको अपना चाहिए नहीं चाहिए तुम्हारा फुल मिल्क ही चाहिए आजाओ अब तु भूगतेगा मुग क्या देख रहा हो जा उबारो तुछ में अभी भी अकल नहीं आई डॉक्टर के पाथ जाना ज़रूरी है सॉरी बॉस शेरिंग आटो रुको रुको मैं आ रहा हूं रुको तुने कमिट्मेंट किया है पूरा तो करना पड़ेगा मैं कुछ नहीं कर सकता अब तेरी बारी है आजा पूको जार चार जन मिलकर उसे एक साथ मारो रहे क्या कर रहे हो कमीनो उस दिन आपसे मार खाकर अब तक पेन की लर खाकर समल रहा हूं अब मार खाया तो सिधा परलोग में जाकर सोजाओंगा छोड़ दो मुझे मैं यहीं सोजाता हूं बहुत इंडेलिजेंट है तो ना मट इंजिने के बच्चो उठके मारों से अब तक देखा हूमर टच अब देख है बॉर टच hmm oh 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 गेता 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 अब वाट्साप पे वीडियो भेर सी हूँ वो देख देखती हो देखती हूँ अजी देखती हूँ यह ख़ अझगी को देखती हो दो हुआँ पी वाट्सि έज़ जज कोपती है क्या हुआ तब है रो ठीक है यह लगे हुए गहाँ पर नमक मत छिड़कों नमक क्यूं छिड़कूंगा मैं भैरो उस लड़के ने सब के सामने तुझे पिटा पूरी मार्किट के लोग तेरा मजाग उड़ा रहे हैं समझा तू चाह बोल रहे हो तेरी पिटाई का वीडियो किसी ने यूट्यूब पर अप्लोड कर दिया यह देखो चार लाख लोगों ने देखा और एक लाख लोगों ने लाइक किया किसने इसे यूटूब पर डाला पहले से भाई टेंशन में डालने वाले का नाम बताओ मुझे इस भाई हीरो साइट से अपलोड किया है लगता है ये किसी लड़की का काम है उसका IP आड्रेस डिटेल सब देता हूं तुमें पहले जाके उसे उठाओ कि आपने बुलाया मुझे राजा ये भैरव एक गाहिल साप के बराबर है कब क्या करेगा किसी को पता नहीं हमारे परिवार के बारे में सोचके ही डर लगता है तुम एक काम कर जाके एक पुलीस कंप्लेंट कर दे ठीक है चाचा जी आपस्ट ओून एस बीस घराओश को अविट इस इन्यों ए वह शेशिए हैएएएएएएएएड़is वह लिए ए सुछ मेटिएएएएएएएएएएएएएश गया किसली साइएएएएएएएएएएएएएए हाँ मैं हूँ आफिजर परेशिंग है अपनी जान को खतरे में डाल कर जान बचाने वाले को एटलिस टेक थैंक्स तो बोलना ही चाहिए नहीं तो बहुत नाइंसा भी होगी मेरी बीवी ने बच्पन में है उसके माबाप को खो दिया था अब अगर मुझे कुछ हो जाता तो वो बिल्कुल अनाथ हो जाती तुम्हारी वज़े से उसका सिंदूर बच गया थैंक्यू वेरी मच बेटा अब मैं मुद्दे पे आता हूँ तुम्हारे और भेरब के बीच में क्या लखड़ा है तुम्हारे नाम पे खुद मैं एक कंप्लेंड लॉच करता हूँ आकाश यस सर अब उस भेरब से डरने की कोई जरूरत नहीं है यहाँ पर हजार पुलिस के सिक्योर्टी लगा दूं तो भी कम है क्योंकि अपना बबबर शेर ही उनके लिए किला काफी है ऐसे हाई वोल्टेज ट्रांस्वार्मर जैसे हिम्मत यहां किसी में नहीं है मां आपने किसी साधरन व्यक्ति को जनम नहीं दिया है दर और देशत नाम की चीज को जो नहीं जानता वो है अपना बबबर शेर है चलता हूं मादी भाई वो कौन है जिसने यूटूब पर तुमारे फोटो पर माई ही रो लिखा है क्या बात है गल्फेंड है क्या एई ऐसा खुछ भी नहीं है ओके ओके क्यारी ओन हाई राजा गीता भैरो को मारते वक्त तुमने वीडियो निकाला तू पर उसे यूटुब पर क्यों अपलोड कर दिया मैंने नो वे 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 वो वीडियो मेने श्वाती को भेजा था आइ थिंक श्षे अपलोड़ेट एए एक मिनिट हा आई पुछ तुम घर में मत रहो तुम जल्दी से मार्केट में चली जाओ मार्केट में तुम्हारे लिए उससे सिर्फ जगाव कोई नहीं हो सकती है जल्दी जाओ फास्क ओकी ओके ठीक है मा सार यूट्यूब में अपलोड करने वाली यही है लेकिन जिसने वीडियो बनाया तो पीता है रहले तो उस वीडियो को डिलेट करो ओके सार राजा मैं आ गया होना फिक्र मत करूँ बहुत डर लग रहा है मुझे ठेंक यू नमस्ता भाई ठेंक यू रवी तॉरी बेटा मेरी बेटी ने जो वीडियो बनाया इसके लिए यह सब हो रहा है कोई बात नहीं अंकल अब यह जगे आपके लिए सेफ नहीं है आप मेरे घर चले जा कि तुम बताओ क्या करें है हम हम चलिए अच्छा तुम्हें अप्चा राजा में ध्यान रखूँगा राजा कि बहुत डर लग रहा है डरने की ज़रूरत नहीं है सब्सक्राइब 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 चाचा जी हाँ कीड़ार उसके माबब को मैं अपने साथ लेकर आ रहा हूं यह बात मा को बता दीजेगा हाँ सब्सक्राइब सब्सक्राइब राजा, मैंने जो किया गलत था, कुछ भी सजा दे दो मुझे मा को बेटे से दूर करने वाला पापी हूँ मैं, तुम जो चाहे सजा दे दो मुझे मामा जी कैसी बात कर रहे हैं, हर किसी को तुम्हारे जैसा बेटा मिले मामा मन dag जी को तुम्हाई तो इधर क्यों आया है तेरी तकलीफ जानकर तुझे एफपल जूस और हॉरलिक्स पिलाने नहीं आया मैं दो दिन पहले बस ट्रेंड पे एक अंजान को मारने की कोशिश कर रहा था उसका और तेरा क्या संबंध है उसने तुझे कितना माल दिया बीच रोड में उसने मुझे मारा था सिटी के पूरे लोग ये देख रहे थे इस लाग लोगों ने यूट्यूब पर देखा पिर भी तुझे उसका कुछ नहीं बिगाड़ना एनिवे मिस्टर भैरव बहुत जल्द मुलाकात होगी अभी पूछाना तुने कि उसने मुझे क्या और कितना दिया उसने मेरी जान की रक्षा दिया अगर मैंने उस कमीने राजा के परिवार में किसी को नहीं मारा तो मेरा नाम भैरव नहीं है भी कि इसकी कर PB मालिक ने नहीं बुलाया अचा ठीक है yes घो पैसा है ना उस पैसे में और थोड़ा बैसा डाल कर सुनिए мालीक और और मुझे बुछा थो और नहीं तो हो और वेक्वा कंदे को काम नहीं है दिमाग खराब मत कर से यह गया को इसको बोलूं मुझे बोल इसलिए तो एक करी अगर तेरे पास कुछ काम नहीं हो तो जाके वेंकर दक्षमी का घागरा दो परी मला की नाइटी दो तुसीला की चुनरी बोल रहा हूं ध्यान देने के बचा कॉमेडी करेंगा ऐसे कोई मारता है क्वेशे woven इसे घंटी गलती क्या किया है मालिक नहीं ब SGD इसको बोला हुआ कि कई और पील आद्मी हो तुम लिए पեսये हो सल्मान खान की शादी कैसे होगी बताओ मुझे तुम लोगों के आपस के जगड़ी के उजासी को वो जो ट्रंप्स है ना अमेरिका का प्रेसिडेंट बन गया जापान में भूकां पाता रहता है वोगा में अपने विरादरी के लोग आधे नंगे घूमते कमीने चावरे अक अभी बोलता हूं भगवान की कसम मालिक ने तुम्हें नहीं बुलाया अरे संभाल के कुछ नहीं दाया पैर फिसल गया अप्शगुन है ये इसमें ऐसा नहीं जी एक दो मिनिट बैट कर जाओगी तो अच्छा रहेगा अब भी इन सब बातों में विश्वास करते हो क्या चाचा जी क्या बात है आप शगुन के नाम पे लोग ऐसे टंचल ले रहे हैं चाचा जी अगर आपको कोई अतराज ना हो तो मैं आपके साथ फैक्टरी आना चाहता हूं फैक्टरी तुम्हारी ही है वहां आने के लिए तो मेरी पर्मिशन क्यों ले रहे हूं योर मोस्ट कर दो को है विए वोल्कम मौन हो तुम, उठो, पैर क्यों पकड़ रहे हो, क्या हुआ, मौन हो यार तुम प्रच्छूद उठाइ, क्या ओभ ग्राप्वा तुम, उठाइ के अंप हाँ कर Μाँ аст राँ कर दक कर लो जद इस्टा कर दो अच respiratory घाजर फिर्ट खर लिग में पीरी खरkeit चाहरे इसे हो फस्टा और शुड़ गजयर लाज अे है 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 अमारी कोशित नाखाम हो गई है ऐसे कैसे मिस हुआ रहे जिने मैंने भेजा है वो मामुली लोग नहीं है वो लोग जंगल के शिकारी है उन लोगों से कैसे मिस हुआ मेरे चाचा पे जिन लोगों ने हमला किया पुलिस उन लोगों से बुच्छ ताच कर रही है जैसे ही उन लोगों ने मूग खोला सेरा मरना कनफर्म है एक शरीफ बाप की अउलाद होकर तो इतना उड़ रहा है तो मेरा दाता तो बहुत गड़िया था और मेरा बाप लोफर एसो की पिदाईश हूं में उन सबका हरामी पना भराए मेरे अंदर मैं इंडिया के किसी भी जेल में चला जाओं हाथ से बस एक पोनी काफी है तेरी फैमिली का अब से काउंडाउन शिरू तुमकोर में मेडिकल चलाने वाला तेरा मामा पुबली के रजिस्टर आफिस में अताम करने वाला तेरा चाचा बैंगलॉर में तेरी बहन की बेटी सब को उड़ा दूंगा किसने दिया है अड्रेस क्यों रहे चिन्नेई में रहते हैं मेरे बड़े मामा मैसूर में रहती है मेरी पुआ बीजाफूर में रहता है मेरा भथीजा मुंबई में रहते हैं मेरे बड़े पापा, चिक मंगलूर में रहते मेरे छोटे मामा, सब का एड्रेस लिख ले, अगर किसी को तुने हाथ भी लगाया न, तो तेरे ये हाथ काट के, कहां डालूँगा, तुझे अच्छे से पता है, रतन किदर है, रतन ये वीडियो देख, का भाहिल बेटा, मैं इससे ने छोड़ूंगा, मैं इससे ने छोड़ूंगा मा, मैं इसकी जान ले लूंगा मा, रतम, ये ले, बेटा उसे मत छोड़ना, उसे बिलकुल मत छोड़ना, मत छोड़ना, उसे देखो बेहन, ये बाहू बली सिनिमा में, अनूश का शेटी पहने भी थी, उसके बाद, और माल दिखा रे, इसे दिपिका पड़ूकोर ने, राम लीला मूवी में पहना था, ए गीता, ये कलर देखो, तुम पर बहुत अच्छा लगेगा, नाई आंटी, क्यो, मेरे उनको डार कलर्स बिलकुल पसंद नहीं है, ए वो क्या, कौन है वो, बता ना कौन है, और कौन होगा, दा वन अन अल्ली राज, विराज, राज, विराज, लेकिन मेरे भाई ने किसी को भाव नहीं दिया, ओ हेलो, मैं भी कुछ कम नहीं हुआ, समझो, बारिश होती थी ना, तो सारे लड़के मेरे घर के सामने लंबी लाइन लगा कर खड़े हो जाते थे, अरे भगवान, हम छाता लाना भूल गए ना, ये तुम्हारा फैन है ना तुम सबको यही लग रहा है न, ये वन बे लव स्टोरी है, तो फिर, राजा भी मुझ से प्यार करता है, जो राजा भी माने ने कुछ नहीं मानेगे, मैं भी नहीं मानूगा, ऐसा कि लेकिन नहीं करेगा, इतर देख, राजा हम सबका बेटा है, हमारे पर्मेशन के बिना अकेलर डिसिजन नहीं ले सकता, मतलब मैं जूट बोल रहे हूँ, क्या, क्या, मैं जूट बोल रहे हूँ, हमारे राजा आ गया, ओके-ओके, तुम सब जाकर छुप जाओ, आई विल प्रूव इट ती यू राइट नाव, जल्दी, जल्दी, पेर हाथी जाओ, जल्दी, हो अंकर, आपे जाओ, हाई, हाई, घर के हरे कोने में आज, कोई ना कोई छुप कर बैठा हुआ है, जरूर कुछ कड़वड है, बैठे गीता जी, गीता जी, क्या समाचार है, ऐसा भी बोल रहा है, ये सब छोड़ो, तुमने मुझे पहली बार का प्रपोस किया था, याद है तुम्हें, प्रपोस, गीता जी मैंने कब आपको प्रपोस किया है, या मतलब, देखिए, चंदा मामा को दिखा कर हम बच्चे को बहला सकते हैं, पर बच् ये मैं थोड़ा बहुत अड्जेस्ट कर लूँगा, देखिए, इस मामले में मैं अखिला डिस्रिजिएन नहीं ले सकता हूँ, मेरी मा, मेरी चाची, मेरी छोटी बुआ, मेरी बैहन, मेरा कुता, मेरा ग्याहा तक की मेरी घोड़े का डिस्रिजिएन भी बहुत चाची, छोटी मा, आप सब यहाँ पर, अरे, आप सब यहाँ पर क्या कर रहे हैं? चेंज कर ले, टिकेट, इसना तो हमको गुद्दू बनाया, हम सबसे ओके करवाया, घर पर तुमने सबसे यह कहा कि तुम्हें किसी अपने फ्रेंड से मिलना है, अब बोलो कहां पर ड्रॉप करूँ, ऐसे जूट बोल रहे थी, वो क्यों? सब के सामने तुमसे बात नहीं क कहीं कुछ आगे पीछे हो गया तो, अगर तुम पर कोई हमला करेगा ना, उसे मैं अपने उपर ले लूँगी, तुम्हें रुको, मैं भी आता हूँ कर दो ले आता हूँ हागी ता हलो राजा उस दिन त्याटर में एस्पी को मान कि दिन कोशिश की थी ना उसका पीछापर रही हूं है本 चल्दी आजा था तुम कॉणुकर रहो हो कि अ होट हiblो कि मैं अधैיל मताख्य तुम एंधरिंपा तो चल्दी आजा तुम कॉणूश करती रहो है तो सफ्रेखना एक्या मैं पॉल कॉंफरेंस में डालता हूं वाजा यही है यही है बस मेरे पीछे आते रहो ए तुझा मैं इसके पीछे हूं मैं उसे की पीछे हूं वागे से लेक्ट में मुड़ा है अभी वाजा किसके लिए फालो कर रही है तुझा कौन है तुझा राजा यही है यही है आरे आरे जल्दी आ आजाओ आरे आरे तुझा टढ़झा बाजाँ आरे चैन है ईंग न तुझा आरे बीए फाँ मैं मैं आ ढक कव किज़ जट है राज़ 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 नेक S.P. तु बहुत गलती कर रहा है पैसे के लिए मेरे पैर चाटने वाले तेरे डिपार्टमेंट में बहुत जन है मेरे अरेस्ट होने से सबुछ खतम हो जाएगा क्या भाई सुर्य अरेस्ट हो गया क्या बख रहा है S.P. और राजा ने मिलके उसे अंदर कर दिया आपके धंदे के बारे में पता चल गया तो दोनों एक हो गए पता है पता है वो सूर्य अरेस्ट हो गया अरे उसको छोड़ S.P. तुझे अरेस्ट करने के लिए वारंट रिड़ी कर रहा है करने दो करने दो मुझे उसमें से कैसे बाहर निकलना है मैं अच्छे से जानता हूं मुझे जो इनफॉर्मेशन मिली है उसके मुताबिक S.P. ने तुम्हारा इंकाउंटर करने का प्लान बनाया है कि अच्छा मेरे कले लगजा है करीम अलब जाके भाई के लिए फल लेकिया कौन सा फल जाके ले ले का फल कैसे केला लाने के लिए उसके लुख रोखरे दिखाता हूं चिका यह ने प्याइं टुम्हारा उब क्यूने क्या पूछा प्छले क कफल वह लेकिया वही लेकिया बिना चिलके का केला का खानी करी ला आया मुझे बंदर समझाए क्या कुछ भी बोलना है तो है अगर आच तुझ हमेशा मेरा मजाग उड़ाया का तेरी इतनी हिम्मत तुम मेरे साथ मजाग करें गा करेगा मजाग करेगा कोई था कहा क्या पता नहीं है तुम लोग क्या रहें दोनों आपनों लट से रहते हो आखिर में तुम लोगों का प्राब्लम क्या है अरे फल लाने के लिए कहा था बिना चिलके का फल लेके आई यह इतनी हिमत बढ़ गई इसकी आभी बताओ इसे कैसे चोड़ों तुमने क् केला लाने को दिया न वो शिलके वाला अरे बापरे अरे इंसान फल को खाता है बंदा शिलका खाता है तो इंसान है कि बंदर इंसान इसके हाथ में अम्रित नहीं जहर है इसने हाथ कहां कहां डाला होगा कहां कहां खुजाया होगा इसके हाथ से खाऊंगा तो मैं तो पाशास लाग की गारी कुशाउब करने वाले कपणे से कहले को साफ परके धे रहा हो तुझे चिए घंडा लाग रहा है हाar हो किसलिए को पर भॉँल से गिंज़र सक ब्रत हो पर एक। बबसे दखने के बाद मैं लाइभ में केला अजह कभि नहीं घा पाऊंगा क्यों आभेश साफ शुत्रा पानी है शुद्ध गंगा का पानी सम्झे को अभेश आयु है ह्धुने इस केली की वजह से हम सब्ढ़ Effective अब बात किया है समझा इस लिए तुझे ये केला खाना पड़ेगा ए सब लोग इसके केले पोगर आए मैंने इसको केला खिला है अब बुली से उनका नाम बताने के लिए बहुत ही घबरा रहा है मेरे हिसाब से कोई बहुत बड़ा प्लान चुपा रहा है कुछ भी ओ तुमारे फैमिली मेम्बरज करें ने कली Casa ठीक है सुरी उनका नाम बताने के लिए बहुत ही घब्रा रहा है नेरे हिसाब से कोई बहुत बड़ा प्लांश को रहा है यह कुछ भी ओ तुमारे फैमिली मेमबर्स को फेमिळंगे लिए राजाव वो पांच मिनट में यहाँ आएगा ठीक है चीका चीका ब्लू टी शेट में देख वो आदमी कौन है ठीक है छोड़ो जा रहे मुझे छोड़ो मुझे यह मुझे बहुत खदरनाक लग रहा है राज़ा है गन भी है इसके पास मेरा नाम रतन है मैं चोथपुर से आया हूँ राश्ठाकुर पूरे राजस्तान में अवेट सुपारी के दंदे का पेताज बाश्रा है जहां राश्ठाकुर था वहां के मेरे पिताजी जिल्ला कलेक्टर से उन्होंने उसके उपर बहुत सारे केस लगाए बहरफ तब राश्ठाकुर का राइट हैं था इन दोनों ने मिलकर मेरे पिताजी को मारने का प्लान बनाया सुनिये मर जाएए अंदर आजाएए कुछ नहीं होगा डरो मत डरो मत मेरी बात सुनिये रहो अब अंदर आजाएए नहीं नहीं इन्हीं मत मारो मेरे पती को मत मारो मेरे पिताजी की जान लेकर भहरव ने ये साबित कर दिया कि वो दोनों पुलिस और कानुन के उपर है उसने मेरे पिता को मेरे आखों के सामने मारा और मैं कुछ भी ने कर सका पुलिस के रेकॉर्ड में भहरव अब मर चुका है हम सब भी उसे मरावा मानते थे मगर आपके वीडियो से पता लगा कि वो कमिना अब भी जिन्दा है उसने मेरा ही घर नहीं बहुत सारे घरों को बर्बाद किया है मैं उसे नहीं छोड़ूंगा भाई मैं उसे नहीं कि राजा चल्दबाजी मत करूं तो क्या करूं मैं और कितने दिन मैं इस तरह शांत बैठा रहूं उसकी वज़ा से नजाने कितने घर बरबाद हुए हैं अब और नहीं होंगे आज की रात पूजा के बाद उस भैरव का अंत होगा मतलब कोई भी कारण की वज़े से इस कैच मिस नहीं होना चाहिए ठीक है भाई अपने पास यही लास्ट चांस है मैं अधर से निकलता हूं समझे ठीक है स्रीच मेरम के प्राण के बैक नहीं टेरान के आने लिए अर्जा यहां कि आता कि जाता है एक आलरा पोड़ने कि गाता गज़ें आफाशकी है बोनी बोनी में है दुश्मन, दिखा दिखा तू अपना दम, निभा निभा तू बर्द अपना जीवन के युद्ध में निभा निभा तू अपना धरम, छुपे छुपे है वो दुश्मन, आज बच्चे ना बैरी तेरे जीवन के युद्ध में जलना तू ना किसी से ज़बों कुसी खा देया, तुसमें है तो हस्कित्मा तू ये दिखा देया है अपने जो भी तेरे उनको आज पाचा ले, है शत्रू जो भी तेरे यहां उनको हरा दे, रक्षात पर अपनों की शत्रू को मिटा दे झाल कि तुसमें है जो है आपने गित तो हमादाउत है और देरे, है जो है जो है जो है जो है भी। कि पुर्फ शर्फ पर उर्फ नहींग कर दो छंङे लडूदीया कर लत वा किया राप ऑम उ ada sudah मिडरेंग कर दो चाचा जी लावनिया अरे आप लोग टेंशन में क्यों है वो बिल्कुल ठीक है एक छोड़ा सा एक्सिडेंट हुआ था बस पर आप लोग यहां पर क्यों आ गए आप सब इतने खामोश क्यों है क्या हुआ क्या हुआ क्या बात है बोलो क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ बोलो अजड़ जड़ एक बिर दे नहीं… एभ फिर दो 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 दोत है अजड़ एफ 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 प्रॉब एप एप इंचाया अ एप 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 विए र र एफ एप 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 मुझे से बहुत बड़ी गल्दी हुई मा, आपने कहा था उस दिन उसका हाथ तोड़ दो, पर मैंने उसे जाने दिया, अगर मैंने उसे उस दिन खत्म कर दिया होता तो, आज ये सब नहीं होता मा, आपकी इस हालत के लिए मैं जिम्मेदार हूँ, मैं आप से बिंती करता हूँ, मुझे छोड़ कर माच जाना, उस भैरव को तो, अब मैं खत्म करूँगा, और उस दानव को अंद करने की शक्ती, मुझे आप देंगी माच जाना, झाल राजा था, राथा ने फोन किया था भैरव राजस्थान में, भाहर आपका फोन ट्रेस कर लिया है, मुझे पता लग़ा वो जोदपूर में है, विदिन 48 आवर्स में उसको अरेस्ट करूँगा। उसने मेरी मापर हमला करवाया है। आपके अरेस्ट करने का मैं इनकिजार नहीं करूँगा। राजा। उस दिन मेरी और मेरी बीवी की जन बचाई इस बात का एडवांटेज ले रहा है तो मुझे हलके में मतले। उस भैराफ को अगर तुने मारा तो मैं खोदा कर तुझे अरेस्ट करूँगा। ऐसा बोलूगा समझा गया है। बिलकुल नहीं। उसे तो अब तेरे हाथों से मरना ही होगा। राम ने रावन का वद किया तो किसी ने भी उसको पुनी कहकर नहीं होगा। वीर धीर शूर वीर कहा। उसने तेरी फैमली के साथ जो न्याई किया है उसके लिए उसको मरना ही होगा। कुछ भी हो जाए मैं देखनूंगा गो गिलेंग भैरव और राज्ठाकुर दोनों साथ में रहते हैं अभी उनसे मिलना बहुत मुश्किल है बेटा माई ये राजा है इनकी माँ को भी भैरव ने मारनी की कोशिश की थी नमस्ते उसने हमारी ही नहीं बहुतों की जिन्दगी बरबाद की है उसे मत चोड़ना बेटा उसे चोड़ना नहीं उसे मत चोड़ना उसे नहीं चोड़ना उसे सुनो किसी ब्यालत में मुझे राज्ठाकुर से मिलना है एक ही राज्ठा है पर बहुत मुश्किल है पर वा नहीं फोन पे कल जिसके बारे हम बात की थी न, यह यह वो चल बैट ए, सिर्फ यह जाएगा, चल बैट डून्ट बोरी कि कह वो भाएगा क्या नाम है कहां के हो मदरासी हो करनाटक आहा मदरासी हो करनाटकी हो सब एक ही है चल बोल मदरासी ये बताओ के यहां किस लिए आया है सुपारी देने आया हूँ सुपारी? किसका सुपारी? पहले रेट बताओ सुपारी देने? बिना नाम बताए दाम जानना चाहता है पचास लाग पाँच लाग एडवांस चल मद्रासी अब नाम बता भैर ओफ कौन? भैर ओफ इतने दिन तुझे कैसे मारना है सोचकर तिमाग खराब होता था लेकिन तो ने खुद यहां आकर अपने आपको फसा दिया है एए तो सिर्फ अपने ही इलागे में राजा है इधर मेरा ठाकूर ही राजा है अगर इसका दिल चाहे तो सिर्फ पाच ही मिनद काफी है यहां बैठे बैठे ही तेरी सारी फैमिली को उड़ा के रख देगा तुने मेरे ही इलागे में कदम रख कर बहुत बड़ी गलती कर दी इधर सिर्फ एक ही शेर है और वो हुआ है कन्फर्म क्या रे कन्फर्म हंटर हूँ मैं सिर्फ मद्रासी नहीं हिंदोस्तानी हूँ मैं पांच मिनट में मेरे पूरे परिवार को खत्म करेगा ऐसा कहा था न तुने तेरे सामने खड़ा हूँ पहले मुझे खत कर के दिखा मैं सिर्फ एक स्टेट का राजा नहीं हूँ जिधर कदम रखता हूँ वहां का राजा मैं बन जाता हूँ वहां का राजा नहीं हूँ जिधर का राजा नहीं हूँ मेरी माँ पर हमला करवाया तुने मुझे पर हूँ मुझे मत महरू ब्रीस मेरी से गल्दी हो गई मुझे मत महरू मैं तेरे पैर बढ़ता हूँ मुझे माहफ कर दो तेरी मा की कसम अब से गलती नहीं करूँगा मा के उपर कसम खा के बोल रहा हूँ मुझे क्रिपा करके जोड़ दो क्रिपा करके मुझे माहफ कर दो आगे से जिकलती नहीं करूँगा हो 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 जा घर्ण हो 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 संभ आरा संभ आरा संभ आरा कर दो कर दो